दोस्तों, अगर आप भी बाइक राइडिंग का शौक़ रखते हैं तो इस तरह का phone holder भी आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। अब भैया ये phone holder जो है ना बहुत ही लाजवाब है। सबसे पहले चीज़ बता दूं, इस solid बाइक की तरह ना ये भी बहुत solid है, aluminium का बना हुआ है, super स्ट्रॉन्ग मैं इसको कह सकता हूँ, और यूनिवर्सल है भैया, किसी भी बाइक में फिट हो जाएगा और किसी भी फ़ोन को बड़े आराम से ये होल्ड कर सकता है। चलिए पहले ज़रा जल्दी से unboxing देख लेते हैं और फिर देखते हैं इसमें क्या कुछ खास है। स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे। ये है autofy कंपनी का Neo Mobile Holder. इसको हमने अमेज़न से परचेज़ किया है। अगर वीडियो देखने के बाद आपको लगे कि आपके भी काम की चीज़ है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप खरीद सकते हो। अमेज़न और फ्लिपकार्ट दोनों पे ये अवेलेबल है। aluminium का बना हुआ है, एक साल की वारंटी के साथ आता है। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी कि इसमें भैया आपको एक usb पोर्ट भी मिल जाता है और एडिशनली बैटरी बिल्कुल भी ड्रेन ना हो तो एक स्विच भी ऑन ऑफ करने का दिया हुआ है, जिससे आप usb प्लग को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। कंडीशन यही है कि भैया वारंटी को क्लेम करने के लिए आपको अपने प्रोडक्ट को रजिस्टर करना होगा। Within fifteen days of purchase आपको रजिस्टर ये करना होता है, ताकि उस अनकंडीशनल जो वारंटी है उसको आप क्लेम कर पाएँ। अब भैया एक साल की वारंटी के साथ यहाँ पे सबसे लिखा हुआ थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेशन है, यानी कि आप इसको पोर्ट्रेट हो या फिर आप लैंडस्केप मोड में डालना चाहें, बड़े आराम से आप इसको फ़ोन में ड्राइव करते टाइम भी रोटेट कर पाएंगे। आ, क्योंकि जीपीएस वगैरह चलते टाइम गूगल मैप किस मोड में कन्वीनियंट रहता है वो आपके लिए बहुत ईजी अगर आप लॉन्ग ड्राइव करते हो। और यहाँ पे एमआरपी और ब्रांड वगैरह सब कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। मोटा मोटा पंद्रह सौ रुपये के आसपास अभी जो करंट प्राइसिंग इसकी है। बाकी भैया टाइम के साथ साथ हो सकता है चेंज भी हो जाए। और ज़्यादा टाइम नहीं ख़राब करते, इसको ज़रा बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ अंदर क्या कुछ चीज़ें जो है आपको बॉक्स में मिलने वाली है। बॉक्स अगर आप ओपन करेंगे तो इतनी सारी चीज़ें मिलेंगी। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ आपको वारंटी कार्ड, जिसमें इंस्ट्रक्शन दी हुई है क्लियरली कि आप किस तरीके से अपने प्रोडक्ट को रजिस्टर कर सकते हैं और कल को अगर रिक्वायरमेंट हो तो आप अपनी वारंटी क्लेम कर सकते हैं। ये है मेन प्रोडक्ट आज का अट्रैक्शन। इसको ज़रा डिटेल में देखते हैं। एक फ्यूज़ आपको एडिशनल मिलता है। यहाँ पे कुछ कुछ क्लिप्स हैं जो मिल जाती हैं कि अगर भैया टूट जाए तो भी कोई डरने की जरूरत नहीं, एक्स्ट्रा मिलेगी। ये एक स्ट्रैप है, आ, अगर किसी भी तरह की बाइक में अगर स्टीयरिंग में मतलब साइकिल पे भी फिट करना चाहे तो भी सोचने की जरूरत नहीं है। हर तरीके से ये एकदम बढ़िया से सपोर्ट, क्योंकि स्किड अगर थोड़ा सा मतलब मेटल है तो वहाँ पे स्किड ना हो फ्रेम। और ये देखो भैया मेटल का बना हुआ एकदम शानदार solid जो है ये बेस मिल जाता है, जो क्लिप जो लगने वाली है। और ये सिंगल साइड लॉक है। इसमें क्या ज़रूरत होगी आपको, एक एल की की ज़रूरत होगी, वो भी कंपनी जो आपको साथ देती है ताकि आपको एडिशनली कुछ भी ख़रीदना या ढूंढना घर पर ना पड़े। और यहाँ पे जो माउंट हो जाएगा आपका ये phone holder, और जिसको आप बड़े आराम से लॉक कर पाएंगे और जिसे मूवमेंट करनी हो वो कर पाएंगे। मोटा मोटा ऑलमोस्ट सारे जो फ़ोन्स हैं आज के टाइम पे वो सारे बड़े आराम से इसमें फिट हो जाते हैं, कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। ये देखो इस तरीके से कुछ उसको लॉक कर देंगे तो आपको जो आपका फ़ोन है वो बिल्कुल सेफ़ हो जाएगा। और बाकी तो ये देखते हैं इसमें यहाँ पे लिखा भी हुआ है, और यहाँ पे जो है ये usb पोर्ट एक, और यहाँ पे autofy की ब्रांडिंग है, usb चार्जर लिखा भी हुआ है और माइनस प्लस कुछ दिए हुए साइन। और यहाँ से ये जो है आप इस बटन की मूवमेंट से रोटेटर को घुमा के कम या छोटा या बड़ा कर सकते हो, जिससे कि अगर फ़ोन आपका साइज़ बड़ा है तो थोड़ा इसको ओपन कर सकते हैं। और थोड़ा मैकेनिकल जब चीज़ें होती हैं ना, थोड़ा और ज़्यादा बेटर लगता है। और वैसे ही कुछ आपको एकदम प्योर solid जो फील है इस mobile holder के साथ आने वाली। नॉर्मली जो प्लास्टिक वाले कवर होते हैं ना, उनके साथ वो स्टेबिलिटी और वो आपको जो स्ट्रॉन्गनेस है वो फील नहीं होती। लेकिन यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे भी मेटल जो कॉर्नर है वो मेटल के है और अंदर जो है रबर का सपोर्ट दिया हुआ है। साथ में ये एक एडिशनल आपको एक रबर का स्ट्रैप टाइप मिल जाता है। इसको आप अपने फ़ोन को रखने से पहले, ताकि जो aluminium बॉडी है उसके कारण जो है आपके फ़ोन पे स्क्रैचेस ना लगें। वैसे तो भैया स्क्रैच लगने के लिए हम नॉर्मली अपने कवर वगैरह रखते ही हैं, शायद इसकी ज़रूरत ना पड़े, बट स्टिल कंपनी जो है अच्छी चीज़ है, एक ही एक, एक एडिशनल आपको रबड़ का सपोर्ट जो है प्रोवाइड करती है। ये क्लिप्स हैं और दो स्ट्रैप हैं छोटे छोटे, ये आपको वायर्स को मैनेज करने के लिए, ताकि आप जब बैटरी की तरफ जो वायर जाएगी उसको आप अच्छे से पिन कर पाओ, ताकि वो इधर उधर ना भी करें, क्योंकि भैया सब चीज़ें मैनेज करके रखना बहुत ज़रूरी है। अब इसको मैं फिक्स करूँ उससे पहले यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक ऑन ऑफ का स्विच है जो मैंने बताया था कि बिल्कुल भी भैया जो पावर ड्रेन बिल्कुल ना हो आपकी बैटरी की, तो आप इसको ऑफ या ऑन कर सकते हैं। जब रिक्वायरमेंट होगी तब आप उस पावर जो है usb में आपको मिल जाएगी। ये usb पोर्ट waterproof ये usb पोर्ट है, तो भैया वो भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। ये देखो, और इसको आप ऐसे जब ज़रूरत ना हो आप बड़े आराम से इसको बंद कर पाओगे। अब मैं तो भैया एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, एक हाथ पकड़ रखा है तो थोड़ा सा मुश्किल लगा, बट अदरवाइज़ आपको कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। और यहाँ पे और क्या कुछ छोड़ा तो नहीं है मैंने, बाकी भैया वही है कि पकड़ के इसको आपको फील आएगा कि सच में कुछ solid चीज़ जो आपने परचेज़ की है। अब बात कर लेते हैं इसकी ज़रा, ये देखो ये मैंने माउंट कर दिया इसको, जो किस तरीके से माउंट होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा सा भी टाइट किया, बाकी भैया बाइक पे जब इसको फिट करेंगे ना तब मैं आपको दिखा पाऊँगा। तो ये एक स्क्रू है जो हमें ओपन करना है, और स्क्रू ओपन करने के बाद में ये जो है बाइक में फिट हो जाएगा। ये स्क्रू जो है हमने निकाला यहाँ से, और नॉर्मली दो क्लैंप में मतलब दो स्क्रू आते हैं, लेकिन यहाँ पे ये इस तरीके का मैकेनिज्म दिया हुआ है कि सिर्फ एक ही स्क्रू टाइट करना आपको, क्योंकि दो होते हैं तो चांस ये होता है कि एक क्लिप गिर के अगर कहीं मतलब गिर जाए तो वो वाला सीन यहाँ पे नहीं है। ये दोनों क्लिप इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे और जितना टाइट करना आप अच्छे से टाइट कर देंगे इसको। अगर ये टूट जाती हैं या फिर और छोटा साइज़ है स्टील हैंडल का आपका, तो भैया एक और आप जो है एडिशनल जो क्लिप है वो यूज़ कर सकते हो, तो जिससे कि सोचने की ज़रूरत ना ही पड़ेगी आपको। अब ये देखो ये है वायर, और वायर में अच्छी चीज़ एक और मैं दिखाता हूँ आपको। ये जो क्लिप्स है ना यहाँ पे, या कनेक्टर जो है ना, ये भी एकदम ऐसे दे रखे हैं कि आपको बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना और बड़े आराम से बैटरी में जो फिट हो जाएंगे, तो चांसेस नहीं है कि ईजिली लूज हो जाए कि कुछ भी आपको करना पड़े या मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बड़े आराम से जो है बैटरी में डायरेक्टली फिट हो जाती है किसी भी बाइक की। तो ये लो जी, बाइक के पास पहुँच गए।
अब हम काम करते हैं इस solid सी बाइक के ऊपर जो है हम इसको माउंट कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं भैया, किसी भी तरह की आपके पास बाइक हो ट्रैवलिंग के लिए, मुझे नहीं लगता कि इतना अच्छा स्पेस होगा जहाँ पे ये होल्डर जो है माउंट किया जा सके। और अब यहाँ पे हम इसको माउंट करने वाले हैं। उससे पहले ज़रा ये रबर का जो स्ट्रैप है ना, इसको नीचे अप्लाई कर, एक, इसके एक साइड ना ग्लू लगी हुई है, जिससे क्या होगा कि जो सपोर्ट है वो थोड़ा और solid हो जाएगा कि हल्का फुल्का अगर रस्टिंग लगी हो या किसी कारण लगी हो तो ये जो बेस है ना आपका, ये एकदम स्ट्रॉन्ग, और ऊपर से एक क्लिप लगा देंगे और यहाँ पे हम इसको ज़रा टाइट कर देते हैं। तो ये लो दोस्तों, ये अभी के लिए मैंने क्या करा है, इसको यहाँ पे टाइट कर दिया है। और टाइट, अब देखो ये मैं जिस मूवमेंट की बात कर रहा था ना, ये देखो अब यहाँ पे अगर मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि अब अगर हमने इसको लगा दिया, देखो अगर इसको पकड़ के लाओगे ना तो बाइक हिल जाएगी पूरी, बट phone holder जो अपनी जगह से नहीं हिल, तो भैया क्योंकि आजकल फ़ोन इतने महंगे आना कि आपको किडनी ना बेचनी पड़े, इसलिए ये है कि आप इस तरह के phone holder खरीद लोगे। एक बार थोड़ा पैसा लगेगा, लेकिन जो एक super solid चीज़, सबसे अच्छी चीज़ मेरे को जो इसकी लगी वो ये है कि ये इतना solid होने के साथ साथ ना ये रस्ट फ्री है, कि जो कोटिंग है कुछ इस तरीके की की गई है इस पर कि आ, कोई भी वेदर हो जाए इसमें ना तो भैया कोई जंग लगने का खतरा है, तो फिर टेंशन किसी बात की है ही नहीं। तो फ़ोन की scratches भी है जो आपको नहीं लगेंगे। और ट्रैवल करते टाइम अगर आपको चार्जिंग भी करनी है तो टू पॉइंट फाइव एम्पियर का जो कांस्टेंट आपको पावर सप्लाई भी आपके फ़ोन को मिल जाती है, जो कि एक डिसेंट सी स्पीड में कह सकता हूँ कि कोई भी फ़ोन होगा बड़े अच्छे स्पीड से चार्ज हो जाएगा। और यहाँ पे देखो नीचे मैंने एक वो प्लास्टिक की स्ट्रिप लगाई, उसके ऊपर ये जो प्लास्टिक की क्लैंप थे ये लग गए, और उसके बाद मैंने जो है इसको टाइट कर दिया, बहुत अच्छे से ये टाइट हो गया। तो और ये देखो अब यहाँ पे अब चाहे आप इसको किसी भी डायरेक्शन में रखना चाहें, फॉर एग्जांपल अगर आपको इसको लैंडस्केप में करना है या फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करके इसको यहाँ वीडियो बनाने के लिए भी अगर आप यूज़ करना चाहो तो कुछ इस तरीके से माउंट कर दें, यहाँ पे अपना फ़ोन माउंट कर देंगे। और जितनी रिक्वायरमेंट है, फॉर एग्जांपल जैसे थोड़ा लूज़ करना, थोड़ा बड़ा फ़ोन आप उसे माउंट कर रहे हो तो इस तरीके से लूज़ कर देंगे और इसको थोड़ा जब फ़ोन पकड़ के और उसको क्या कर देना है, थोड़ा सा टाइट कर देना है, ताकि जो है फ़ोन आपका अपनी जगह से बिल्कुल भी ना हिले। अब बात कर लेते हैं भैया इसकी पावर कॉर्ड की। अब अगर जो कॉर्ड है ये देखो जो बैटरी को जाएगी, इसकी लेंथ भी मोर देन सफिशिएंट है। आप किसी भी बाइक में अगर आप लगाना चाहेंगे इसको, मुझे लगता है बाइक को जो वायर है उसको फोल्ड करके रखना पड़ेगा। और ये देखो मैं बाइक के पीछे तक आ गया हूँ तो भी वायर की लेंथ जो है सफिशिएंट यहाँ पर लग रही है। यहाँ मैं क्या करूँगा, यहाँ से निकाल के इसको बैटरी तक ले जाऊँगा और इसको बड़े आराम से फिट कर लूँगा। उससे पहले मैं एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको, जो एक्स्ट्रा फ्यूज़ था वो कहाँ काम आएगा आपको। वो ये देखो यहाँ पे ये क्लिप्स हैं, कितनी बढ़िया क्वालिटी की लग रही हैं। और जो ये है फ्यूज़, यहाँ पे फ्यूज़ जो लगा हुआ है, अगर रिक्वायरमेंट हो तो आप एडिशनल जो फ्यूज़ होगा वो आपके काम आ जाएगा, तो उसको भी भैया संभाल के रख लें तो ही बेटर है। तो बाकी इसमें आई थिंक मैंने कुछ नहीं छोड़ा, ऑलमोस्ट सारे पार्ट कवर कर दिए। अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और आप अपना फोल्डर अगर इस तरह का mobile holder अपने फ़ोन के लिए खरीदना चाह रहे हैं, अपनी बाइक के लिए खरीदना चाह रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दी है फ्लिपकार्ट अमेजोन के, तो रिक्वेस्ट करूँगा आप वहाँ से क्लिक करें और बड़े आराम से इसको खरीद पाएंगे। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।